टाइप्स ऑफ डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र के प्रकार। अभी तक हमने लोकतंत्र के बारे में बहुत कुछ समझे, संविधानवाद के बारे में समझे, ठीक है। आज देखेंगे कि जरा ये डेमोक्रेसी का जो है वो टाइप कितने तरह का होता है। देखो, अगर इसका हम क्लासिफिकेशन अगर करना चाहेंगे, इसको तीन पार्ट में बांटते हैं। सबसे पहला देखते हैं कि जनता और शासन में जो कनेक्टिविटी है, यानी संपर्क के आधार पर, जनता और शासन के संपर्क के आधार पर अगर बात करें तो लोकतंत्र कितने प्रकार का? दो प्रकार का। एक होता है प्रत्यक्ष लोकतंत्र और दूसरा क्या होता है? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, यानी कि डायरेक्ट डेमोक्रेसी और इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। इसको हम आराम से बारी बारी करके पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या देखते हैं, अगर हम बात करें विचारधारा के आधार पर, तो विचारधारा के आधार पर भी कितने प्रकार का डेमोक्रेसी होता है? दो प्रकार का। एक होता है उदारवादी लोकतंत्र, यानी कि लोकतंत्र के एक ऐसा तरीका जो बहुत ही लिबरल लोग तय करते हैं, यानी कि लिबरल लोगों के माध्यम से लोकतंत्र कैसा होता है वो हम समझेंगे। और दूसरा क्या होता है? समाजवादी लोकतंत्र। देखो, आज का जो क्लास का जो हमारा जो टारगेट ये है कि पॉलिटी के जो बेसिक बेसिक जो टर्म्स होते हैं उसको अच्छे से समझना है, क्योंकि अगर हम इस चीज़ को नहीं समझते हैं तो फिर हमारा जो पॉलिटी जो, चूँकि अभी जो जितने सारे जो हम बना रहे हैं वीडियोस वगैरह, वो सब पॉलिटी बेसिक नाम से हम बना रहे हैं। क्योंकि जब आपका ये टॉपिक आप अच्छा हो जाएगा फिर तभी जाकर के जब हम पॉलिटी जब स्टार्ट करेंगे, जैसे एक तरह संवैधानिक विकास जब हम शुरू करेंगे, वहां से पढ़ने में मजा आया, क्योंकि ये सारे शब्द हमको वहां पे देखने को मिलेगा। जैसे उदारवाद, समाजवाद, ये सब शब्द अगर हम पहले से परिचित होंगे तो वहां पर हमको क्या मिलेगा, बहुत पढ़ने में मजा आएगा और समझने में भी बेहतर होगा। तो इसलिए ये बेसिक का हम चला रहे हैं अभी। और दूसरा बात, जब मेंस का कभी एग्जाम जब होगा तो वहां पर ये टॉपिक हमको बहुत फायदा पहुंचाता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि राजनीतिक दलों की संख्या के आधार पर, मतलब कई सारे ऐसे भी लोकतांत्रिक देश हैं जहां पर कि लोकतांत्रिक, जहां पर कि पॉलिटिकल पार्टीज, जैसे कहीं पर एक पॉलिटिकल पार्टीज होता है, कहीं पर दो दो पॉलिटिकल पार्टीज होती है। और भारत जैसे देश की बात करें तो यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज बहुत सारे हैं। यहाँ पर तो कांग्रेस है, बीजेपी है, सपा है, बसपा है, जदयू है, दुनिया भर की पार्टीज है। इसको क्या बोलते हैं? बहुदलीय लोकतंत्र। उसके बाद द्विदलीय लोकतंत्र, यहाँ पर क्या है, टू पार्टीज डेमोक्रेसी की बात करें, इसमें क्या होता है, केवल दो ही पार्टी होगा। और इसके बाद यहाँ पर जैसे कि अगर ब्रिटेन की बात करें, जैसे वहाँ की लेबर पार्टी और हाउस ऑफ कॉमन्स है ना, तो हाउस ऑफ, मतलब हाउस ऑफ कॉमन्स और, और लेबर पार्टी, अगर हम इसकी बात करें तो वो भी क्या है, वहाँ पे दो ही पार्टी चल रहा है। अमेरिका में भी इसी तरह से चलता है। उसके बाद एक दलीय लोकतंत्र की अगर हम बात करें, जैसे हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स, तो वो दो दल है। अगर हम पार्टीज की बात करेंगे तो वहां पर भी क्या है, पार्टीज बहुत ज्यादा वहां पे नहीं है, ठीक है। एक दलीय लोकतंत्र में क्या, जैसे चाइना सब की बात करें, वहां पर क्या होता है, लगभग आमतौर पर एक ही दल चलता है, एक पार्टी है, एक ही दल रहेगा, उसी से आपका जो है चुनाव होगा, तो ज्यादा पार्टी वहां पे नहीं चलता है। तो ये इसको हम आराम से एक एक करके पढ़ेंगे, इसके ऐसा होने की वजह से क्या फायदे हैं और हमारे क्या नुकसान है। तो ठीक है, इसको पहले मिटाते हैं और मिटाने के बाद पहले इसको समझते हैं कि डायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या होता है और इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या होता है, ठीक है।
अभी हम बात करते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, यानी कि डायरेक्ट डेमोक्रेसी और इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। देखो, डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है कि लोकतंत्र यानी कि जनता का शासन होगा, लेकिन वो किस तरीके से होगा? प्रत्यक्ष तरीके से होगा। यानी कि सरकार जो यहाँ बनाते हैं हम लोग, वो कैसे बनाते हैं? प्रत्यक्ष तरीके से। और जब सरकार हम अप्रत्यक्ष तरीके से चुनते हैं उसको क्या बोलते हैं? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। यानी देखो, इसी को अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को ही अगर दूसरा नाम अगर कहा जाए उसको क्या बोलते हैं? प्रतिनिधि लोकतंत्र। प्रतिनिधि का मतलब क्या होता है? रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी का मतलब होता है कि जब हम सरकार का चुनाव जो है अपने प्रतिनिधि के माध्यम से चुनते हैं, जस्ट लाइक एक मीडिएटर के तरह समझो, ऐसे समझो, मान लो कि किसी भूभाग में बहुत सारे लोग हैं, यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, जनसंख्या बहुत सारे लोग हैं। अब इनमें से मान लो किसी एक व्यक्ति को हमको सरकार बनाना है, एक व्यक्ति को क्या बनाना है? सरकार बनाना है। तो अब मान लो ये देश जो है काफी छोटा देश, अगर छोटा देश होता, मान लो ये देश कैसा होता, छोटा देश, जस्ट लाइक स्विट्जरलैंड की तरह अगर होता, तो अगर हम बात कर, अभी पहले इसको ही बता देते हैं और प्रत्यक्ष वाला ही बता देते हैं, फिर हम प्रत्यक्ष बताएंगे, ठीक है। तो जैसे कि छोट, अगर ये मान लो कि ये छोटा देश होता तब तो सीधा सरकार चुन लेते, सब लोग अपना अपना वोट देते और आराम से एक आदमी क्या बन जाता, सरकार बन जाता। लेकिन जब यही देश जब ज़्यादा बड़ा हो जाता है, देश काफ़ी बड़ा हो, जैसे भारत और चाइना जैसे देश की बात करें, रसिया की बात करें और अमेरिका में भी, चूँकि यहाँ पर क्या जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे में क्या करते हैं, किसी एक व्यक्ति को जो सरकार हम बनाते हैं वो कैसे बनाएंगे समझो, इसी में से कुछ लोगों को हम क्या बना देंगे, प्रतिनिधि बना देंगे। प्रतिनिधि मतलब क्या, इतने सारे जनसंख्याओं को हम क्या करेंगे, अलग अलग हिस्सों में बांट देंगे। मान लो ये जनसंख्या इतना बड़ा था, मान लो ये क्षेत्र इतना बड़ा था, इस क्षेत्र को क्या करेंगे, कई हिस्सों में बांट देंगे। कितना क्षेत्र हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ क्षेत्र हो गया ना। अब इसमें क्या करेंगे, हर एक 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 क्षेत्र से एक एक व्यक्ति क्या चुनेंगे हम लोग, प्रतिनिधि के रूप में चुनेंगे। जैसे इस मान लो कि यहाँ पर भी बहुत सारे लोग रहते होंगे, यहाँ भी बहुत सारे लोग रहते होंगे, अलग अलग क्षेत्र में बहुत सारे लोग रहते होंगे। मान लो कि इस क्षेत्र का जनसंख्या दस लाख है, सब जगह मान लो दस दस लाख करीबन करीबन होगा। तो जनसंख्या के आधार पर भारत में लोकसभा का भी तो विभाजन किया गया है, हर एक दस दस लाख के पे जो है एक जो लोकसभा क्षेत्र का निर्माण किया गया। अब यहाँ पे दस लाख के जनसंख्या पर कोई एक व्यक्ति क्या बनेगा, कोई एक व्यक्ति क्या बनेगा, प्रतिनिधि बनेगा। क्या बनेगा, प्रतिनिधि बनेगा। उसको क्या बोलते हैं, प्रतिनिधि। इसी तरह से अलग अलग जगह पर अलग अलग एक एक प्रतिनिधि आएगा। तो आठ जगह से कितने प्रतिनिधि आ जाएंगे, आठ प्रतिनिधि आएंगे ना। अब ये आठ प्रतिनिधि मिल करके किसी एक व्यक्ति को क्या बनाएगा, सरकार।
देखो अब अगर सोचो, सोचने वाली बात है कि अगर हम सारे लोगों को एक साथ शामिल कर देते तो दिक्कत ना होता। पहले तो राय ही नहीं रख पाते कि भाई इसमें से सरकार किसको बनाना है। तो जब हम कोई काम, जब सरकार हम अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से, हम जैसे कि अलग अलग क्षेत्र में कोई ना कोई व्यक्ति तो पॉपुलर होता ही है, और वही व्यक्ति क्या बन जाता है, नेता वहाँ का। और जब वो व्यक्ति हमारे प्रतिनिधि के रूप में शामिल होता है, जब वो प्रतिनिधि के रूप में, जैसे मान लो कि लोकसभा का सीट जब होता है ना, लोकसभा का जब चुनाव होता है, तो जब ये व्यक्ति का चुनाव होगा और अगर ये व्यक्ति जीतेगा तो जीत करके वहाँ आगे बढ़ेगा। अब उसी में से कोई एक व्यक्ति क्या बन जाएगा, सरकार। तो हम यहाँ पर क्या देख, सरकार क्या हम डायरेक्ट बना रहे हैं? नहीं, सरकार हम डायरेक्ट नहीं चुन रहे। हम डायरेक्ट किसको चुन रहे थे? अपने अपने हर एक अलग अलग दस दस लाख के जनसंख्या से क्या होगा, एक एक अलग अलग प्रतिनिधि आएगा और वो प्रतिनिधि आपस में मिलकर के क्या बनाएगा, सरकार बनाएगा। अब बात समझ आए? इसलिए इसको क्या बोलते हैं, प्रतिनिधि लोकतंत्र। और इसी को क्या बोलते हैं, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। अच्छा, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में हम लोग और भी एक चीज देखें, ये कहां पर ज्यादा सक्सेसफुल है, वैसे जगह, वैसा क्षेत्र जहां का पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो। एक ऐसा देश जहां पर पॉपुलेशन क्या हो, ज्यादा हो, जहां का भूगोल ज्योग्राफिकल एरिया भी बहुत बड़ा हो, ज्योग्राफिकल एरिया ये भी बड़ा हो, भूभाग बहुत बड़ा हो। उसके बाद क्या, ऐसे क्षेत्र जहां पर विविधता ज्यादा हो, ऐसे क्षेत्र जहां पर डाइवर्सिटी, विविधता, विविधता ज्यादा का मतलब क्या हुआ, जहां पर अलग अलग जाति, अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं। तो ऐसे में एक एक प्रतिनिधि तो चाहिए ना वहां से, जो अलग अलग जाति का प्रतिनिधित्व करता हो। भारत में ऐसा करते हैं ना कि एस सी एस टी से अलग प्रतिनिधित्व देते हैं, ओबीसी से अलग देते हैं, समझ रहे हो ना। ये प्रतिनिधित्व तो ऐसा क्यों देते हैं, ताकि भारत में ये देखे कि जितने भी प्रतिनिधि यहाँ पे से चुन के आते हैं वो सब अपने अपने अलग अलग जाति धर्म से मिलकर के आए। इससे ये फायदा होता है कि ऐसा कोई कानून ही नहीं बना पाएगी सरकार जो किसी खास वर्ग के साथ भेदभाव करता हो। अगर मान लो कि कोई एस सी एस टी या ओबीसी से, एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मान लो मुस्लिम से कोई अगर प्रतिनिधि भारत में ना हो, सपोज that, और अगर सरकार मान लो कि यहाँ पे सिर्फ हिंदू के ही सारे प्रतिनिधि अगर आएंगे, हो सकता है वो मुस्लिम के खिलाफ कोई कानून पारित करा दे, हो सकता है ना। तो इसलिए क्या किए यहाँ पर, यहाँ पे अल्पसंख्यक के लिए अलग सीट रखे हुए, ताकि मुस्लिमों के तरफ से भी कोई प्रतिनिधि, प्रतिनिधि यहाँ पर चुनकर आए। और जब भी कानून बनेगा तो क्या करेगा, वही लोग कानून बनाने में वो हेल्प करेगा कि कोई भी मतलब कि जब किसी खास, जब मतलब वैसा कोई कानून जो किसी धर्म को टारगेट करता हो, वो कानून पारित नहीं हो पाएगा। तुम समझ रहे हो ना, क्योंकि सभी लोगों को क्या करना, हमको समेट के रखना, एकता को बनाए रखने के लिए, देश की अखंडता और एकता को बनाए रखने के लिए हम अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को लाए हैं। क्योंकि ये छोटा देश नहीं है। अगर हम भारत की बात करें या चीन की बात करें, ये छोटा देश नहीं, यहाँ पे जनसंख्या बहुत ज़्यादा है। और ऐसे में जनसंख्या ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, हम सरकार बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अलग अलग लोगों से अगर राय मांगेंगे कि भाई आपके नज़र में कौन बेहतर है, तो फिर बहुत दिक्कत होगा।
तो सरकार बनाने में बहुत दिक्कत हो जाएगा। इसलिए बेहतर क्या, किसी अपने सभी लोग अपना अपना प्रतिनिधि बना लो और वही प्रतिनिधि मिलकर क्या करेगा सरकार। जब भी वो प्रतिनिधि कोई भी फैसला करेगा तो क्या माना जाएगा, ये पूरा पूरा वर्ग जो है, ये पूरा क्षेत्र का वो मतलब की सहमति है।
हाँ।
अगर ये व्यक्ति यहाँ पर, जो व्यक्ति दस लाख में से एक व्यक्ति जो चुनकर आया, अगर ये कोई भी कानून अगर बनाता है या फिर कोई कानून बनाने में ये हेल्प भी करता है सरकार का, तो हो सकता है हम लोग ये मान के चलेंगे ना कि इस क्षेत्र के लोगों की सहमति है। अगर ये कुछ भी बोलेगा ना, समझो ये व्यक्ति कुछ भी बोलेगा तो ये माना जाएगा ये पूरा क्षेत्र जो जनता है वो जनता की आवाज को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है?
जनता
जनता की आवाज को रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी कि ये अकेला अगर कह रहा है, ये अकेला दस लाख के बराबर ये बात कह रहा है।
हम्म,
बात समझ में आ रहा है? क्योंकि अगर ये दस लाख को बोलने दोगे तो दस लाख से राय लेने में ही पूरा साल निकल जाएगा, तो कोई कानून बना पाएंगे नहीं। इसलिए अलग अलग क्षेत्र को हम क्या करते हैं, बांटते हैं। समझ में आया? और जहां पर की पॉपुलेशन ज़्यादा हो, जहां पर की ज्योग्राफिकल लोकेशन ज़्यादा हो, जहां का डाइवर्सिटी ज़्यादा हो, और ऐसे क्षेत्र में ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या है, बहुत ही अच्छा चीज़ है। और ये भारत के परिप्रेक्ष्य की भी बात करें तो यहाँ पर इसी तरह से चलता है। तो यहाँ पर कैसा चलता है, प्रतिनिधि लोकतंत्र। समझ में आ गया? अब अगर हम बात करें प्रत्यक्ष लोकतंत्र, डायरेक्ट डेमोक्रेसी, सीधा सीधा सरकार को चुनना है। अगर हम प्राचीन यूनान की बात करें, प्राचीन यूनान की अगर हम बात करें तो वहां पर भी क्या होता है, पुराने समय की बात, जब हड़प्पा काल के टाइम की बात कर रहे हैं, उस समय भी लोग बहुमत के आधार पर निर्णय लेते थे। बहुमत का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो सौ आदमी बैठा हुआ है और उसमें से कोई फैसला अगर करना हो तो इक्यावन लोग अगर हाथ खड़ा कर रहा है, इसका मतलब वो चीज क्या बन जाएगा, कानून बन जाएगा। तो बहुमत, बहुमत का मतलब क्या, फिफ्टी परसेंट से ज्यादा। अगर अगर ज्यादा से ज्यादा लोग अगर कोई चीज कह रहा है तो वो वो चीज क्या उसी आधार पर निर्णय होगा। ध्यान देना, उस समय दास लोग इसमें शामिल नहीं होते थे, क्योंकि दासों को व्यक्ति का दर्जा ही नहीं मिला था, उसको तो व्यक्ति माना ही नहीं जाता था। बोलता ये जो दास है इसका तो कोई वैल्यू नहीं है, इसको तो कभी भी खरीदो बेचो कोई फर्क नहीं पड़ता है। ना दासों को महत्व था और ना ही महिलाएं। दास ही नहीं, महिला भी, महिला भी इसमें निर्णय लेने का जो वहां जो वोटिंग होता था, जो आपस में मिलकर जो फैसला होता था, महिलाओं और दासों को उसमें शामिल नहीं किया जाता था। प्राचीन यूनान की बात करें, और मजे की बात तो यह है कि जो न्यायपालिका का भी जो निर्णय होता था वो भी बहुमत के आधार पर, कि मतलब बहुमत जो कहेगा न्यायपालिका उसी हिसाब से फैसला सुनाएगा। मतलब समाज का जो कानून है उसके बियॉन्ड वो न्याय न्यायपालिका भी नहीं चलेगा। ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें वर्तमान संदर्भ की, तो प्राचीन पुराने समय की बात बोले, अगर हम करंट टाइम की बात करें, जैसे स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड छोटा सा मासूम सा बड़ा प्यारा सा देश है और काफी रिच भी कंट्री है वो, क्योंकि वहां पे पर कैपिटा इनकम, वहां के लोगों की इनकम बहुत अच्छी है, बहुत अमीर अमीर लोग रहते हैं वहां पे। वहां पर दो सिस्टम चलता है, एक को कहते हैं पहल, ये वर्ड एकदम पकड़ लो अच्छे से क्योंकि बार बार यूज होने वाला है। इसको क्या बोलते हैं, पहल, जिसको क्या बोलते हैं, इनिशिएटिव। और दूसरा बोलते हैं जनमत संग्रह, जिसको कि रिफरेंडम भी कहते हैं, शायद मेरे ख्याल से रिफरेंडम ही कहते होंगे इसको, जनमत संग्रह को, हाँ रिफरेंडम ही कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं, इसको इंग्लिश में कहते हैं रिफरेंडम।
या परिप्रेक्षा भी बोलते हैं इसको, परिप्रेक्षा जनमत संग्रह को। सबसे पहले देखो ये दोनों तरीका क्या है, लोगों से राय लेने का तरीका है। जब भी जनता, सॉरी, जब भी वहां पे कोई कानून वगैरह बनता है ना, इसी दो तरीके से कानून बनता है वहां पे। आखिर स्विट्जरलैंड में कैसे शासन होगा वहां पर कौन तय करता है? जनता डायरेक्ट तय करती है। वहां पर कोई आ, इस तरह का व्यक्ति मतलब कि प्रतिनिधि नहीं चाहिए उसको। वहां क्या होता है, डायरेक्ट वो आदमी क्या करेगा, फैसला करेगा, मतलब कि वहां के लोग ही मिलकर के तय कर लेते हैं आपस में कि क्या करना है। तो देखो क्या होता है वहां पे, सबसे पहले समझो पहल क्या होता है, इसको इनिशिएटिव कहते हैं। देखो जब भी स्विट्जरलैंड में कोई नया कानून अगर बनाना हो तो क्या करते हैं, अगर उस नया कानून जो बना, जो ड्राफ्ट जो पेज होता है जिसको कि बिल कहते हैं, अगर उस पर पचास हजार व्यक्ति अगर सिग्नेचर कर देता है तो वो क्या बन जाएगा, कानून बन जाएगा। यानी कि वहां पर नया कानून लाने के लिए कम से कम कितने लोगों का हस्ताक्षर चाहिए, पचास हजार लोग अगर बोल दिए ना हाँ भाई ये कानून देश में ला, लाना है, तो कानून क्या हो जाएगा, आ जाएगा वहां पे। वहां पर किसी अलग से सांसद का जरूरत नहीं है। जैसे भारत में तो सांसद चाहिए, वो सांसद क्या है दरअसल, वो हमारा प्रतिनिधि है जो अलग अलग क्षेत्र से, इस तरह से अलग अलग क्षेत्र से जो निकल निकल के जो आया है प्रतिनिधि, वही सांसद कहलाया ना। क्या अगर हम राज्य के स्तर पर बात करें तो उसी को क्या बोलते हैं, उसी को एमएलए कहते हैं, इसको विधायक बोलते हैं हम लोग। तो राज्यों के स्तर पर भी होता है और देश के स्तर पर भी होता है। अब समझो, अब नए कानून के लिए स्विट्जरलैंड में कितना लोगों का सिग्नेचर चाहिए, पचास हजार सिग्नेचर चाहिए। और अगर आपको संविधान में संशोधन करना हो, जैसे कोई कानून ऑलरेडी पहले से आ चुका है और उसमें हम कुछ सुधार करना चाहते हैं, जिसको कि हम लोग संविधान संशोधन कहते हैं, तो उसके लिए कम से कम आपको एक लाख लोगों का सिग्नेचर होना चाहिए, तभी जाकर के आपका संविधान में संशोधन हो सकता है। क्योंकि देखो संविधान संशोधन अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। जैसे भारत में भी जब संविधान संशोधन होती है तो क्या होती है, उसमें लोकसभा और राज्यसभा दोनों मिलकर के तय करते हैं, तभी ना फैसला होता है। तो वहां पर जो है संविधान संशोधन थोड़ा सा चूंकि एक बड़ा स्टेप माना जाता है, इसलिए वहां पर कितने लोगों का सिग्नेचर चाहिए, एक लाख लोगों का। और जबकि नया कानून लाने के लिए कितना चाहिए, पचास हजार। तो ये था वहां पर स्विट्जरलैंड में इनिशिएटिव यानी कि पहल। पहल समझते हो, मतलब जब व्यक्ति खुद पहल करे अपने से, जब व्यक्ति खुद निर्णय ले अपने से, उसको क्या बोलते हैं, पहल। नेक्स्ट क्या देखते हैं अगला, जनमत संग्रह। ये देखो क्या होता है रेफरेंडम, नाम से ही समझ में आ रहा है, जनमत संग्रह। जब सरकार को कोई भी बड़ा फैसला लेना होता है और सरकार डरती है कि भाई ये फैसला लेने से पता नहीं क्या होगा, सही है कि गलत है पता नहीं, तो ऐसे में कई बार लोग होते हैं कि पूछते हैं, जरा सबसे राय पूछते हैं। राय मत समझते हो ना, सबसे मतलब एक तरह समझो कि वो राय मांग रहे हैं कि आपका क्या अपना ओपिनियन है, मतलब पब्लिक ओपिनियन एक से समझो। तो जब भी वहां पर सरकार कोई महत्वपूर्ण निर्णय पे जब जनता का ओपिनियन लेता है, जनता की राय लेता है कि हाँ आप क्या कहते हैं इस मामले में, क्योंकि छोटा सा देश है तो जनता को राय देने में ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि जनसंख्या कम है, एक दिन में जनता अपना अपना ओपिनियन दे देगा कि हाँ इस चीज़ पे कानून बनना चाहिए या फिर नहीं बनना चाहिए।
तो समझ में आ रहा है? तो कई बार वहां पे डायरेक्ट कानून ऐसे भी बन जाता है, सीधा पब्लिक ओपिनियन के लिए छोड़ देता है और ऑप्शन दे देता है यस और नो। जैसे मान लो स्विट्जरलैंड में अगर बोलेगा कि रेप पर कानून बनाना चाहते हैं कि वहां पे मृत्युदंड मिलना चाहिए, अगर वहां की सरकार चाहती है, तो क्या आप चाहते हैं, do you agree this law, yes या नो। अब सब लोगों को अपना अपने फोन पे आ गया, चूंकि अमीर देश है वहां पे तो दिक्कत भी नहीं है। अब पब्लिक अपना ओपिनियन कैसे देगा, यस या नो दे देगा। अगर फिर जब सर्वे होगा, जब वो देखेगा कि हाँ मैक्सिमम लोग क्या चाहते हैं, उसी हिसाब से वहां पे कानून बन जाएगा। तो वहां पे कानून बनाना कितना ईजी है, सिंपल तरीके। जैसे घर में चार पांच लोग मिलकर के कोई चीज फैसला कर लेते हैं आसा-, आसानी से, तो उसको तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी कहते हैं ना। जैसे आज घर में खाना क्या बनेगा इस पर अगर फैसला लेना हो तो कितना ईजिली तरीके से ले लेते हैं, समझ रहे हो। जैसे गांव में कोई बड़ा डिसीजन अगर लेना हो, वो गांव में मान लो कहीं पे पुल बन रहा है या फिर कहीं पे गांव में स्कूल वगैरह बन रहा है, तो जैसे गांव तो छोटा स्तर पे वहां पे डायरेक्टली लोग सबसे पूछ लेंगे। लेकिन अक्सर क्या होता है गांव में, जो गांव के जो गणमान्य लोग जो, जो होते हैं, जो बुजुर्ग लोग होते हैं, दस लोग पंद्रह लोग जो होते हैं गांव के मेन मेन लोग, उनको एक जगह बिठा दिया जाता है और एक आदमी आकर के बात कर लेता है कि इस गांव में ये स्कूल खोलना चाहते हैं, आपको कोई दिक्कत तो नहीं है? बोलेगा नहीं कोई दिक्कत नहीं है। मतलब क्या हो रहा है, गांव के स्तर पर जब लोग ओपिनियन लेना चाहते हैं तो कुछ लोग जो प्रतिनिधि बन के आते हैं, वो चीज़ क्या है, वो चीज़ इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है। लेकिन जब परिवार के स्तर की बात करते हैं तो वहां पर क्या होता है, डायरेक्ट डेमो। क्योंकि जब देखो बात वही, बस वही है कि जहां जनसंख्या कम है, जहां पे विविधता कम है, जहां पे भूगोल कम है, यानी कि जैसे कोई छोटा देश है तो वहां पर डायरेक्ट डेमोक्रेसी चल जाएगा, और जहां पर ये सब चीज ज्यादा है तो वहां पे क्या चलेगा, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। तो ये पूरा समझ में आ गया। तो जनता और शासन के संपर्क के आधार वाला ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया, ठीक है।